नमस्कार दोस्तों चद्रमा 13 तारिक को धनुराशी में होंगे सुवे 9 बच के 30 मिनिट तक उसके बाद चद्रमा मखर राशी में परविश करेंगे हम बात करते हैं 13 और 14 अगस्त की आपके लिए यहां दोनों तारिके शुप परिणाम लेकर नहीं आ रही है मानसिक चिंता परशानी के साथ वक् अच्छा ना लगे क्योंकि इसका कारण होगा दिल में बेचैनी चिंता परिशानी आपके दोरह लिएकर निर्ने गलत साबित हो सकते हैं आपके शारीर में चोटे-चोटे कष्ट हो सकते हैं जैसे की पैर में चोट लग जाना मोश लग जाना पैर मुड जाना या किचन में काम करते समय चापो लग जाना या फिर कोई मौसमी विमारी का अचानक से पकड़ लेना आपकी दोस्ती बुरे लोगों के से हो सकती है या बुरी संगती की तरफ आप ज़ाधा जा सकते हैं आपकी कमाई हुई जो धन दौरत है वो वेर्थ में खर्च हो सकती है आप लोगों क कि दुनिया में खुईर हेंगे। कुद ही प्रेश्ट करेंगे। व اس बेद्र के काम भी ना करें। पता है यह काम गलत है। इस्के इजाजत ना धर्म देता है। ना आप मैं---- उसके बाउद्र भी आपको चुलुठे सीधह काम कर सकते हैं। जिसकी वजह से आपको और पर्शानी हो सकती है। तो इन दो दिनों में कोई काम अठका हुआ था तो उस काम को पूरा कर सकते हैं, आपके प्रयाश लबख-लबख सफल होंगे, खर्चों को उतना ही करें जितनी आउशुकता हो बेफदूर के खर्चों से, आप अपने घर की आर्थिक इस्ति बजट को आज के लिए ही नहीं, इन दो दिनों के लिए ही नहीं, आगे के लिए भी बिगार सकते हैं, धन हानी की भी संभावना है, कोई धोका धड़ी, कोई फरेव से, कोई गलत चीज बेच कर लेने गयते सोना, ले आए पीतल, इस तरीकी की धोका धड़ी भी आपके साथ हो सकती है, तो यहां पर सावधानी रखने की आउशकता आपको पढ़ने वाली है, यानि सोस समझ कर चीजों को खरीदें, या सोस समझ कर कहीं पर निवेश करें, या सोस समझ कर कहीं पर फविश्य के लिए इन्वेस्टमेंट करें, नहीं, तो धोका हो सकता है, जो चीज दिखाई जा गुस्से पर काबू रगने के आउशकता होगी, वेवाहिक जीवन में तनाव रह सकता है, प्रेम समंदों में धोका हो सकता है, वेवाहिक जीवन में भी धोका हो सकता है, या आप किसी को धोका दे सकते हैं, पैसा कमाने के लिए आप शॉर्टकट का रास्ता अपना सकते हैं, सिर्फ अपना ही भड़ा सोचेंगे दूसरे का बुरा होता है अहित होता है तो इससे आपको कोई मतलब नहीं होगा आपका काम बन जाए दुनिया के काम से आपको कुछ देना देना नहीं है आप सिर्फ इन दो दिनों में अपना फाइदा देखेंगे कि मेरा फाइदा कैसे ह यही रंदीती आप वैबार में नौकरी में शिक्षा के चेतर पे अपना सकते हैं आपको सफलता पूर्वक यात्रा करनी चाहिए इस समय में यात्राइं बढ़ सकती हैं लेकिन सावधानी पूर्वक वरना यात्रा में भी धोका घड़ी फरेव या नुकसान हो सकता है आपकी माता जी अध्यात्मिक होगी आपकी माता जी आपको धर्मकरम से जोडने का प्रयास करेंगी आपकी माता जी आपको सही रहा निश्य तोर पर सफलता मिलेगी और आपकी बाता जी आपके लिए भाग्यकारी सला दे सकती हैं आपकी माता जी की सहायता से आप आगे बढ़ सकते हैं और इस बुरे وक्त को अच्छा बना सकते हैं इश्यवर में मन लगाएं और हर काम को करने से पहले सोच विचार अबर्श आनद नखाये नशे की चीजों से दूर रहे बात करते हैं उपाये की तो आज आज आपको बहुत इंपॉर्टेंट है उपाय करना तो उसमें से तीन उपाये आपके लिए फिट पहटते हैं नमबर एक, हर्मान चलीसा का पाट करें, सुबह और शाम करें, दोरों दिन नमबर दो, इसके साथ साथ महामरतुन्जे मंत्र और ओम निवाशाय मंत्र करजाब निश्चित तोर पे करें नमबर तीर गैतरी मंत्कापाट और मासरस्थी की अरादना निश्यत तोर पर करें और नमबर चार और सबसे इंपॉर्टेंट अपनी माताजी का आशिरवाद और उनकी सलाओ को माने और हर काम सोच समझ के करें और एक वैसे मेरी तरफ से सला है कि हर एक काम को करने से पहले सोच विचार के साथ साथ बिल्कुल भी क्रोध में काम न करें बिल्कुल भी शान्त होके काम करें और अब तेरे दिमाग को ठंडा रखें हरियों नमस्कार